हेलो दोस्तों, स्वागत है सिंपल EDUCATION चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम चक्रवृद्धि ब्याज के सवाल को हल करेंगे। यह सवाल दोस्तों इम्पोर्टेंट है और एग्जाम में आ चुके हैं, तो देर न करते हुए हम सवाल को देख लेते हैं। तो हमारा जो ये सवाल है दोस्तों, चार हज़ार रुपये का पाँच परसेंट वार्षिक दर से तीन वर्षों का चक्रवृद्धि ब्याज निकालें। ठीक है दोस्तों, यह हमारा सवाल है, इसको बिल्कुल ही आसान तरीके से हम करेंगे दोस्तों। ट्रिक से आज हम करेंगे। ठीक है दोस्तों, शॉर्ट ट्रिक है, ट्रिक से करेंगे। फार्मूला जिसको याद नहीं होता है तो वह ट्रिक से भी कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर दोस्तों देखिए, चार हज़ार रुपये का पाँच परसेंट वार्षिक दर से तीन वर्षों का हमें चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है। तो हमारे पास क्या दिखाई दे रहा है, चार हज़ार और पाँच परसेंट। तो हम इसका क्या करेंगे, सबसे पहले ब्याज निकालेंगे। चलिए यहाँ पर लिख लेते हैं चार हज़ार गुणा पाँच। ठीक है दोस्तों, और जब हम परसेंटेज हटाते हैं तो बटे में क्या लिखते हैं, सौ। जब भी हम परसेंटेज दोस्तों हटाएंगे, इस निशान को हटाते हैं तो हम क्या करते हैं, बटे में सौ करते हैं। चलिए अब इसको काट लेते हैं, तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, क्या बचा ऊपर, चालीस गुणा पाँच, तो दो सौ रुपये इसका आया। चालीस में पाँच का गुणा करने पे दो सौ आया। इसको हम दोस्तों कह सकते हैं कि ये पहले वर्ष का ब्याज निकल कर आ गया। तो हम लिख लेते हैं फर्स्ट वर्ष का ब्याज कितना आया है दोस्तों, दो सौ रुपये। इसी तरीके से हम सेकेंड वर्ष का ब्याज निकालेंगे, थर्ड वर्ष का ब्याज निकालेंगे। ठीक है, यहाँ पर दोस्तों हमने फार्मूले का यूज़ नहीं किया, फार्मूले से भी आप निकालते लेकिन गुणा बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है, इसी चक्कर में हम नहीं निकालते। आसान ट्रिक है। सेकेंड वर्ष का चलिए निकाल लेते हैं। सेकेंड वर्ष का ब्याज अब क्या करेंगे दोस्तों, हम दो सौ वैसे का वैसे ही रहेगा। अब हम दो सौ का पाँच परसेंट निकालेंगे, तो हम साइड में दो सौ का पाँच परसेंट निकाल लेंगे। अभी हम दो सौ वैसे का वैसे लिख रहे हैं यहाँ पास, प्लस जो भी आएगा दो सौ का ब्याज निकालने पे उसको हम निकलेंगे। तो दो सौ का साइड में हम निकालते हैं पाँच परसेंट, तो दो सौ गुणा पाँच बटे सौ। अब ये दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, पाँच में दो का गुणा करेंगे दस आएगा। तो सेकेंड वर्ष का ब्याज जो आया है दो सौ प्लस दस। अब हम थर्ड वर्ष का इसी तरीके से निकालेंगे ब्याज, तो यहाँ पर दोस्तों दो सौ प्लस दस वैसे का वैसे रहेगा। ठीक है, फिर दो का गुणा कर देते हैं थर्ड वर्ष में। ठीक है दोस्तों, प्लस अब हम जो दस का पाँच परसेंट निकालेंगे, तो दस का पाँच परसेंट कैसे निकालेंगे, पाँच बटे सौ, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, पाँच दस में पाँच का भाग देते हैं, सॉरी पाँच में दस का भाग देंगे तो जीरो दशमलव पाँच आया।
ठीक है दोस्तों, अब हम इन तीनों को, जो तीनों वर्ष के ब्याज आए हैं, इनको जोड़ देंगे तो हमारा चक्रवृद्धि ब्याज प्राप्त हो जाएगा। तो तीनों को जोड़ने पे 200 200 200 को जोड़ेंगे तो क्या आएगा, 600 प्लस 10 प्लस 20 को जोड़ेंगे तो 30 हो जाएगा, प्लस 0.5। इन सभी को जोड़ते हैं तो क्या आ जाएगा, 630.5, ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, 630.5 आंसर आ गया। यह इसका चक्रवृद्धि ब्याज है। ठीक है, हमें क्या निकालना था, चार हज़ार रुपये का पाँच परसेंट वार्षिक दर से तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज। तो हमने पहले वर्ष का ब्याज निकाला, फिर दूसरे वर्ष का ब्याज निकाला, तीसरे वर्ष का ब्याज निकाल के तीनों को एक साथ जोड़ दिया, तो ये हमारा चक्रवृद्धि ब्याज हो गया। ठीक है, इस टाइप के सवाल दोस्तों हमने पिछले कुछ वीडियो में भी कराया है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां भी जाके देख सकते हैं। अगर आपको फॉर्मूले से करना है तो फॉर्मूले वाला भी हमने कराया है, आप उनको भी जाके देख सकते हैं। आंसर दोनों में सेम ही आएगा। सरल दोस्तों ये वाला पड़ता है, ठीक है, पर उसमें फॉर्मूला आपको याद रखना पड़ेगा, इसमें फॉर्मूले की ज़रूरत नहीं होती है। ठीक है दोस्तों, तो ये आसान मेथड है, आप इसको सीख लीजिए। दोस्तों यह ट्रिक पसंद आती तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद।